जी अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, D2 Mathematics का पेज नंबर 170 ओपन कर लें और एक्सरसाइज है 6B। अगर आपके पास बुक अवेलेबल नहीं है तो नो प्रॉब्लम, एक पीस ऑफ पेपर और पेंसिल होना चाहिए हर दफ़ा आपके पास लेक्चर को नोट डाउन करने के लिए। तो टॉपिक हमारा चल रहा है algebraic fractions. Advance level question है, मतलब कि सबसे लास्ट वाला क्वेश्चन होता है एक्सरसाइज में एडवांस लेवल। तो चले करते हैं। इसको करने के लिए मैं बेहतर ये होगा कि वन ओवर थ्री एक्स को पहले लिखूँ और टू ओवर वाई को लिख के इस सारी चीज़ को आप एक ब्रैकेट में इनक्लोज़ करें और बताएं कि ये पूरी चीज़ डिवाइड हो रही है टू ओवर एक्स के साथ। ओके, इतनी बात को पहले आप डाइजेस्ट करें और कभी कभार चीज़ फ़ौरन डाइजेस्ट नहीं होती तो उसको स्टॉप करके समझ के तो फिर आगे वीडियो को प्ले किया करें। अच्छा जी, पहले इस ब्रैकेट में काम करते हुए हम फ्रैक्शंस को सॉल्व करते हैं। फ्रैक्शंस दोनों के दरमियान में प्लस या माइनस का सिंबल हो तो आप लोगों के पास एलसीएम वाला ही एक तरीका होता है। थ्री एक्स वाई दोनों को न्यूमिनेटर्स आगे थ्री एक्स और यहाँ से वाई। इस स्टेज पर जब बच्चा D2 Mathematics पढ़ रहा है और एक्सरसाइज 6B के ऊपर है तो इस स्टेज पे स्टूडेंट को ये चीज़ ऑलरेडी समझ होनी चाहिए कि ये थ्री एक्स वाई अगर इधर लिखा गया है तो क्यों लिखा गया है। तो ज़्यादा डिटेल में तो मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि ये बेसिक लेक्चर्स जो मैंने पहले वीडियोस अपलोड की हैं उनमें बताया होगा कि थ्री एक्स यहाँ से और वाई यहाँ से। अगर दोनों में फॉर एग्जांपल अगर इधर भी एक्स होता तो वो एक्स एक ही दफ़ा लिखा जाता, लेकिन तीनों दोनों के डिनोमिनेटर्स टोटली डिफरेंट है तो दोनों को मिला के आप लोग एक ही बार लिख दें। ये जो फर्स्ट फ्रैक्शन है इसका डिनोमिनेटर है थ्री एक्स, इसको सॉल्व करते हुए आप यहाँ से थ्री एक्स को हाइड कर लें, हो गया हाइड, वाई आपको नज़र आ रहा है ना, उस वाई को आप फर्स्ट न्यूमिनेटर से मल्टीप्लाई कर दें। तो ये थ्री एक्स को अगर आप हाइड कर दिए, ये फिंगर रख दी और वाई आपको नज़र आ रहा है, वाई जो है वो जाके वन से मल्टीप्लाई होके one times y is y itself, तो वाई लिख दिया। अब इस फ्रैक्शन को सॉल्व करते हुए इसका जो डिनोमिनेटर है वाई, उसको यहाँ से हाइड कर दें, पीछे आपको नज़र आ रहा है थ्री एक्स, तो थ्री एक्स जाके टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा। Two multiply by three x मैं डायरेक्ट कर देता हूँ, टू को जब थ्री एक्स के साथ मल्टीप्लाई किया जाएगा तो सिक्स एक्स आ जाएगा। एक और मेथड टीचर्स स्कूल में सिखाते हैं कि वाई जाके वन से मल्टीप्लाई हो के वाई और थ्री एक्स जाके टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, लेकिन ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मैं इसलिए नहीं सिखा रहा क्योंकि ये हर जगह पे एप्लीकेबल नहीं भी होती।
हर जगह फिर मैं इसी रूल को फॉलो नहीं कर सकता, लेकिन ये जो हाइड वाला मेथड है ये मैं हर जगह पे फॉलो करवा सकता हूँ, दूसरी अल्जेब्रिक फ्रैक्शंस में भी आई मीन। तो थ्री एक्स की दफ़ा में थ्री एक्स को हाइड कर दें और वाई जो है आपको नज़र आ रहा है उसको वन से मल्टीप्लाई कर दिया फर्स्ट न्यूमिनेटर के साथ, तो वाई आ गया। और दूसरी फ्रैक्शन को आई मीन इसको सॉल्व करते वक्त आप इसका जो डिनोमिनेटर है वाई उसको हाइड कर दें और थ्री एक्स नज़र आ रहा है वो टू से मल्टीप्लाई होकर three two time six x हो गया। इस बात को भी आप वीडियो रोक के तो एक दफ़ा डाइजेस्ट कर सकते हैं, ख़ासतौर पे वो स्टूडेंट जो भी बिगनिंग स्टेजेस पे हैं। अगर आप चाहें तो अभी से ही डिवाइड को मल्टीप्लिकेशन में चेंज करें। छोटी क्लासेस में आप लोग सीख कर आए हैं, जब डिवाइड मल्टीप्लिकेशन में चेंज होता है तो फ्रैक्शन जो है वो उल्ट जाती है, एक्स ऊपर चला जाएगा और टू नीचे आ जाएगा। अगर आप चाहें तो इस ब्रैकेट को अब हटा दें, डिवाइड के लिए लगाई थी वो हट गई, हट सकती है। तो उसके हटाने से फ़ायदा ये भी होगा कि ये जो एक्स है इस एक्स के साथ कट जाएगा, ओके। और ये y को इस y के साथ काटने की हमाकत ना कीजिए और ना ही इस x को, क्योंकि ये दोनों प्लस की वजह से एक दूसरे के साथ एक बंधन में जुड़े हुए हैं। इनको आप किसी के ना ही टू सिक्स के साथ कट सकता है। अब कोई चीज़ कटिंग नहीं हो रही ऊपर नीचे से, y प्लस सिक्स एक्स, और ना ही इन दोनों में से कोई चीज़ कॉमन आ रही है। और नीचे थ्री को टू से मल्टीप्लाई करके सिक्स और y, इस सॉरी कैमरे में पहले आपको नज़र नहीं आया, अगर y प्लस सिक्स एक्स को आप एज इट इज़ लिख देंगे, इसके सामने अब कुछ समझने वन था तो y प्लस सिक्स एक्स पूरा का पूरा इस इनविजिबल वन के साथ मल्टीप्लाई होके y प्लस सिक्स ही आ गया। और दोनों के दरमियान चूँकि मल्टीप्लिकेशन का साइन है, अब की बार आप कोई एलसीएम वगैरह नहीं लेने लगे, तो थ्री वाई को आप टू से मल्टीप्लाई करके थ्री टू टाइम्स सिक्स, इस सिक्स को भी सिक्स के साथ नहीं काट सकते किसी सूरत में, ना ही इस वाई को वाई के साथ, क्योंकि ये दोनों ऐड हो रहे हैं। तो स्टूडेंट ये गलतियाँ करते हैं, पीछे से अगर बच्चे बेसिक्स को सही समझ के आए हों तो वो गलतियाँ नहीं करेंगे और इधर ही अपना आंसर स्टॉप कर देंगे। ओके स्टूडेंट, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू फॉर वॉचिंग।